ये देखिए गाइस, हमारे घर की फेवरेट रेसिपी जो कि आज हम बनाने जा रहे हैं आप लोगों के लिए। आलू की बहुत टेस्टी सा, टेस्टी सी सब्ज़ी जो कि बहुत यम्मी और टेस्टी है। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra में। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत यम्मी सी टेस्टी सी सब्ज़ी दम बनानी है हमें ये सब्ज़ी। तो हमने ये पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, चार टमाटर ले लिए हैं। ये हमारे छोटे टमाटर हैं, अगर आपके पास बड़े टमाटर हों तो आप दो ले लीजिए। ये दो मीडियम साइज़ के हमने प्याज कट कर लिए हैं रफली, और ये लाल मिर्च तीन, पीनट दो स्पून, और ये लहसुन और अदरक का टुकड़ा, लहसुन भी पाँच से छः कलियाँ हैं। गाइस, ये प्रोटीन से भरपूर सब्जी है और बच्चे आलू तो बहुत ही टेस्टी ढंग से खाते हैं। तो ये देखिए गाइस, सारे इसमें हम मसाले ऐड कर लेंगे, सारा कुछ ऐड कर देंगे इसमें, क्योंकि बच्चों के लिए ये ना बहुत हेल्दी ऑप्शन है। और आलू, बच्चे आलू रेसिपी में आप कोई भी रेसिपी में आलू डालें, आलू की चीज़ वो अच्छे से खा लेते हैं। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। तो ये देखिए आँख निकाल देंगे इसकी और हम टमाटर भी ऐड करेंगे। तो सारा कुछ इसमें हमने ऐसे ही डाल देना है। और गाइस एक चीज़ का ध्यान रखें, आलू अगर हमारे चार सीटी में कुक होते हैं तो इसको हमें टू सीटियाँ लगानी है, और अगर पाँच में कुक होते हैं तो भी तीन सीटियाँ लगानी है, क्योंकि हमको एटी परसेंट कुक करना है, ट्वेंटी परसेंट बचा देना है। तो देखिए एक गिलास पानी हमने डाल दिया है। गाइस इस पानी को फेंकना भी नहीं है, इसका हम आगे यूज़ करेंगे। तो देखिए कैसे, तो इसमें हम सीटी लगा लेते हैं, फिर आकर मिलते हैं। तो इसे बंद करेंगे। एक इसमें गाइस थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है, थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। गाइस नमक डा, डाला था हमने थोड़ा सा, लेकिन वो वीडियो स्किप हो गई थी। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम सीटी निकाल देंगे अब। तो ये देखिए अपने आप इसे कुक होने देना है। अब हम क्या करेंगे, आलू को अलग निकालेंगे और सारे इंग्रेडिएंट को अलग निकाल लेंगे। पानी जो बचेगा उसको हम फेंकेंगे नहीं, रख लेंगे, क्योंकि हमें उसको इस्तेमाल करना है। तो ये देख सकते हैं अच्छे से हो गया है गाइस। अब ये देखिए नाइफ़ हम इसमें ऐड कर रहे हैं। तो ये देखिए आलू में नाइफ़ तो जा रहा है, मगर थोड़ा सा प्रेशर देना पड़ रहा है, यानी कुछ हिस्सा कच्चा लग रहा है। तो इसको हम आगे कुक करेंगे। तो देखिए इसको क्या करना है, तो आलू हम अलग निकाल के रख लेते हैं और बनाते हैं अपनी रेसिपी। और ये देखिए गाइस आलूओं को हमने अलग निकाल करके रख लिया है, ये देख सकते हैं। और अब हम इन इंग्रेडिएंट को अलग निकाल कर रखेंगे पानी से, जिससे ये हमारा ठंडा हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से निकाल लिया है। एक बात और गाइस, इसमें जो टमाटर के छिलके हैं ये हमें हटा देने हैं इस तरह से। तो इसको हम ठंडा कर लेंगे। देखिए ये देखिए गाइस हमने अपना ले लिया है ऑयल। जब तक वो हमारा ठंडा होता है तब तक हम इसमें ऑयल डाल दिए हैं। दो लीटर भर कर ऑयल है, क्योंकि हमको आलू को रोस्ट करना है।
इतना पकाना है कि अच्छे से उसके ऊपर एक ब्राउन सी लेयर आ जाए। तो देखिए इस तरह से अपना आलू ऐड कर देंगे। ये मस्टर्ड ऑयल है तो इसमें धुआँ निकालना बहुत ज़रूरी है, तो अच्छे से धुआँ निकाल लें, उसके बाद में आलू ऐड करें, वरना कच्चा फ्लेवर आएगा मस्टर्ड ऑयल का। तो देखिए जब तक ये हमारे क्रिस्पी हो रहे हैं तब तक हम अपने मसालों को कर लेते हैं ग्राइंड। तो ये देखिए इस तरह से हमने भर दिया। देखिए अच्छे से ग्राइंड हो चुका है हमारा मसाला। तो अब इसे हम अलग रखेंगे और देख लेते हैं अपने आलू। ये देखिए हल्की हल्की सी लेयर आने लगी हमारे आलूओं पर। तो इसी तरह से हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गाइस इनका इस तरह से अगर रेसिपी बनाएंगे ना आलू की तो बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बनेगी और बच्चे भी बहुत शौक से खाने वाले हैं। तो ये देखिए अच्छे से हमारे आलू हो गए हैं गोल्डन ब्राउन। तो इनको हम निकाल कर रख लेंगे अलग, जो कि हम अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल और डालेंगे। देखिए वो ऑयल हमने निकाल दिया था क्योंकि ऑयल हमारा वो आलू फ्राई करते हुए जल गया था। अगर उसी ऑयल में हम सब्ज़ी बनाते तो ऑयल दिखता नहीं है, इसी वजह से हमने नया ऑयल डाल दिया है, दो से तीन स्पून। अब हम इसमें पकाएंगे। तो देखिए जो हमने इसे होने देंगे। और ये देखिए इसमें हमने जो मसाला रख बन पीस कर रखा था ग्राइंड करके, इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और डालेंगे हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर थोड़ी सी, क्योंकि हमने लाल मिर्ची पीसी भी थी। और ये डाल देंगे डेढ़ चम्मच या डेढ़ स्पून धनिया पाउडर। और अब इसमें एक इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे, यानी थिक जमा हुआ क्रीमी दही, क्योंकि फुल फैट वाला दही लेना है आपको इसमें। और इसको अब हम डाल करके दो स्पून डाल दिया दही। अब इसको हम मिक्सी में ही फेंट लेंगे, क्योंकि हमें इतना फेंटना है कि दही के बिल्कुल लंग्स ना रह जाएं। और हींग डाल दिया थोड़ी सी, देखिए दो से तीन पिंच। इसको अच्छे से आप ग्राइंड कर लेंगे फिर से, जिससे कि ये अच्छे से फिट जाए। देखिए इसमें लंग्स नहीं रह गए हैं। अगर लंग्स रह जाते हैं तो ये हमारा फट जाएगा दही, इस वजह से हमें अच्छे से फेंटना है। अगर आप मिक्सी में नहीं फेंटना चाहते तो आप हाथ से भी अच्छे से फेंट सकते हैं। तो देखिए एक स्पून हमने ले लिया ज़ीरा, तेज़ पत्ता दो ले लिए जो तोड़ के हमने ऐड किए हुए हैं। तो इनको फ्राई होने देंगे। और अब हमने फ्लेम को कर दी है बंद। और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, क्योंकि ये दही हमने ऐड किया हुआ है। अगर चलती हुई फ्लेम पर हम डाल देंगे तो ये हम दही फट सकता है, इस वजह से। तो अब अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। फ्लेम हमारी अभी भी बंद है। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको इस तरह से। और आप देख सकते हैं जो जार था उसमें हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया, क्योंकि उसमें काफ़ी मसाला लगा रह गया था, तो वो भी हम ऐड कर देंगे। अब सारा मिक्स हो चुका है, तो अब हम अपने फ्लेम को ऑन करेंगे। तो और इसे चलाते हुए कुक करेंगे जब तक इसमें अच्छे से मसाला मतलब कुक ना होने लगे, पकने ना लगे, तब तक हमें इसे नहीं छोड़ना है। चलाते हुए इसे कुक करना है, वरना दही की वजह से ये फट सकता है। ठीक है, तो ये देखिए अच्छे से कुक होने लगा है। तो इसको हम फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल धीमे और इसको हम एक मिनट के लिए से एक मिनट के लिए ढक करके इसे कुक करेंगे। तो ये देख सकते हैं फ्लेम बिल्कुल धीमी कर दिया और इसे हम ढक करके कुक कर लेंगे एक मिनट के लिए। मगर ये जानते रहें कि आपका मसाला जले नहीं, तब तक हम अपने आलूओं को ब्रेक कर लेंगे इस तरह से, एक फॉग लेकर के इस तरह से, क्योंकि हमें इसलिए ये ब्रेक करना है जिससे कि जो मसाले बनाएंगे, जो ग्रेवी बनाएंगे, इसके अंदर आसानी से चली जाए आलूओं के अंदर, इस वजह से। तो ये देखिए इसमें ऑयल दिखने लगा है, अच्छे से हमारा मसाला कुक होने लगा। तो इसको बीच बीच में ऐसे स्टर करते रहेंगे और मसाले को कुक कर लेंगे ऑयल छोड़ने तक। जब मसाले की क्वांटिटी हमारी आधी से भी कम रह जाएगी तो ये मसाला हमारा अच्छे से कुक हो जाएगा। तो देखिए आलू भी हमने रख लिए हैं कुक करके और मसाले को भी अच्छे से कुक करना। देखिए ऑयल आसपास दिखने लगा है, यानी मसाले की क्वांटिटी भी कम हो गई है और मसाला हमारे पैन में चिपक भी नहीं रहा है। तो इसका मतलब है कि हमारा मसाला कुक हो गया अच्छे से, फ्राई हो गया। क्योंकि मसाला जितना अच्छे से फ्राई होगा उतनी ही अच्छी टेस्टी सब्जी बन करके आएगी। तो ये देख सकते हैं इस तरह से ऑयल भी दिखने लगा है अच्छे से। तो इसको हम अब इसमें आलू डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से कुक कर लेंगे। अभी हमने देखिए इसमें नमक नहीं ऐड किया हुआ है। नमक हम बाद में लास्ट में, क्योंकि दही की कोई भी चीज़ बनाएं आप नमक ना ऐड करें वरना दही फट सकता है। तो जो पानी हमने निकाल कर रखा था इसमें सारे फ्लेवर हैं अभी टमाटर और प्याज के, तो ये पानी हम इसमें ऐड कर देंगे जिससे कि बहुत टेस्टी स्वाद आएगा। तो देख सकते हैं कि ग्रेवी हमारी कितनी थिक है। अगर आपको और ज़्यादा पतली खानी है तो आप पानी बॉयल करके इसमें ऐड कर सकते हैं, मगर हम इतने ही रखेंगे क्योंकि हमें चपाती के साथ खानी है। आप राइस के साथ खाएं तो उस हिसाब से थोड़ा सा पतली या थिक कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम कुक कर लेंगे इसको अब, और ये डालेंगे कस्तूरी मेथी, और ये होममेड कस्तूरी मेथी है, इसका इस ये नमक डाल देंगे। वीडियो इसका हमारा चैनल पर उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए नमक स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे और अब इसे हम कुक कर लेंगे अच्छे से, जितनी थिक ग्रेवी हमें चाहिए उस हिसाब से। देखिए पास से हम आपको दिखा रहे हैं, हमारी सब्ज़ी बन चुकी है, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी सब्ज़ी है। तो देखिए आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, इसका कलर बिल्कुल एकदम रिच आया है। हमने पीनट ऐड करी है, आप इसकी जगह पर बादाम काजू ऐड कर सकते हैं। हमने पीनट ऐड करी तो कि बहुत, अगर आप दही नहीं ऐड करना चाहते तो आप इसकी जगह पर मलाई भी घर की जमी हुई ऐड कर सकते हैं। तो देखिए कितनी रिच आई है, रिचनेस आई है हमारी सब्ज़ी में और कितनी टेस्टी लग रही है कि यम्मी टेस्टी एकदम डिलीशियस। इस तरह से बना करके खाएंगे ना तो बच्चे रोज़ यही बोलेंगे कि हमें मम्मा यही सब्ज़ी खानी। हमारे यहाँ सप्ते सप्ताह में करीब चार बार ये रेसिपी तो बन ही जाती है, इतनी टेस्टी लगती है। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए और कमेंट करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.